अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और आजकल पेपर्स की तैयारी कर रहे होंगे, जैसे कि आपके पेपर्स आने वाले हैं। सो स्टूडेंट्स, आज मैं आपको जो आपकी फ़िज़िक्स की सेकंड ईयर की Pairing Scheme है उनके बारे में बताऊंगी कि आपकी जो फ़िज़िक्स का पेपर है वो किस तरह से आएगा और आपने किन किन चैप्टर्स की अच्छे से तैयारी करनी है ताकि आपका पेपर ईजिली सॉल्व हो जाए और आपके अच्छे मार्क्स इंशाल्लाह आएँ। सो स्टूडेंट्स, यहाँ पे हमारे पास सबसे पहले क्वेश्चन नंबर आपका वन आ गया जो आपका एमसीक्यूज़ का होता है। क्वेश्चन नंबर वन आपका फर्स्ट क्वेश्चन जो है फिजिक्स में वो एमसीक्यूज का होगा, जिसमें से चैप्टर नंबर 12, 14, 15, 16, 18 और 19, 21 इन तमाम चैप्टर्स के में से दो आपके जो हैं एमसीक्यूज दो दो आएंगे। 12 चैप्टर में से टू एमसीक्यूज आपके आएंगे, इसी तरह 14 में से टू, 15 में से टू, 16 में से टू, 18 में से टू, इसी तरह तमाम जो चैप्टर्स आपके यहाँ पे मेंशन है इनमें से दो दो आपके एमसीक्यूज आएंगे। और उसके अलावा जो चैप्टर नंबर 13, 17 और 20 है इसमें आपके एक एमसीक्यूज आएगा। ये आपके 13 में से एक और 17 में से एक और 20 में से एक। तो एक्सरसाइज पे जो आपके एमसीक्यूज गिवन है वो अच्छे से याद कीजिएगा, लेकिन इन चैप्टर्स के ये आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट है तो इनके बहुत अच्छे से एमसीक्यूज याद कीजिएगा। सो नेक्स्ट हमारे पास आएगा क्वेश्चन नंबर टू जो कि आपका शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स का होगा। शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स देखने से पहले हम देखेंगे कि यहाँ पे आपका जो पेपर आएगा फिजिक्स का वो 50% आपका एक्सरसाइज में से होगा। मीन्स कि आपका पेपर 50% जो है वो एक्सरसाइज में से होगा और उसके अलावा 50% जो है वो आपका कंसेप्चुअल और एनालिटिकल बेस होगा पेपर, कंसेप्चुअल एंड एनालिटिकल। अब ये जो कंसेप्चुअल और एनालिटिकल बेस पेपर है ये किस में से होगा? ये जो बुक के अंदर आपको टॉपिक्स गिवन है ये उनमें से आएगा। मतलब 50% पेपर आपका वहां पर जो एक्सरसाइज पीछे गिवन है उनमें से आएगा और 50% पेपर आपका अंदर जो कंसेप्ट आपके कवर होंगे, मतलब अंडरस्टैंडिंग बेस के स्टूडेंट्स को कितनी उस चीज़ की अंडरस्टैंडिंग है या वो कितना जानते हैं उस चीज़ के बारे में, तो वो आपका कंसेप्चुअल और एनालिटिकल बेस उसमें से आएगा अंदर चैप्टर में से। डन हो गया यहाँ पे। नेक्स्ट हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू जो कि आपके शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स होंगे। अब हम आपके जो है पेपर में 12 क्वेश्चंस आपको गिवन होंगे शॉर्ट, जिनमें से आपने 8 करने होंगे। 12 आपको गिवन होंगे और उनमें से आपने 8 करने होंगे। तो बेसिकली हमने जो पास होने के लिए तैयारी करनी है वो 8 क्वेश्चंस की है क्वेश्चन नंबर टू के अंदर। लेकिन अगर आपने बहुत अच्छे मार्क्स लेने हैं तो ये मतलब हर क्वेश्चन के अंदर, चाहे वो आपका क्वेश्चन नंबर टू है, थ्री है या फोर है या लॉन्ग क्वेश्चन है, उनमें से एक एक क्वेश्चन एक्स्ट्रा जरूर करके आइएगा, एक या दो क्वेश्चन लाजमी एक्स्ट्रा करके आए।
सो एट क्वेश्चन आपने कवर करने हैं जो आपका 12 और 14 और 21 तीनों चैप्टर्स में से फोर फोर क्वेश्चन आएंगे। 12 चैप्टर नंबर 12 में से भी फोर क्वेश्चन आपकी शॉर्ट आएंगे, 14 में से भी फोर, 21 में से भी फोर। अब इसमें डिफरेंस क्या होगा कि आपका जो 12 और 14 और 21 तीनों चैप्टर्स हैं इनमें 50% मतलब कि दो सवाल जो हैं 12 चैप्टर नंबर 12 में से जो टू क्वेश्चंस हैं इन फोर की डिवीजन कैसे होगी, टू क्वेश्चन जो हैं वो आपके एक्सरसाइज में से होंगे और जो टू क्वेश्चंस हैं वो आपके टॉपिक में से वो शॉर्ट क्वेश्चन बनाएगा जो कि कंसेप्चुअल और एनालिटिकल जहाँ पे मैंने आपको पहले बताया उसमें से होंगे। सो, इस तरह हाफ हाफ डिवीजन की गई है। सो, सबसे बेस्ट वे है कि आप 12 और 14 चैप्टर जो है इसको कंप्लीटली चैप्टर के अंदर से और इसके एक्सरसाइज पूरी पूरी याद करें, क्योंकि इन दोनों चैप्टर्स को अगर आप याद करेंगे अच्छे से तो आपका इस तरह से लॉन्ग क्वेश्चन भी दो कवर हो जाएंगे, वो मैं आपको साथ ही बाद में बताऊंगी। सो, यहाँ पे देखिए आपने जो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू को कंप्लीट करने के लिए 12 और 14 जो दो चैप्टर्स हैं इनको अच्छे से याद कर लेना है। इसकी मतलब टॉपिक्स जो अंदर गिवन है या जो डाटा आपको दिया होगा इंपॉर्टेंट डाटा जो ब्रैकेट्स में साइड पर लिखा होता है उसको भी अच्छे से देख लीजिएगा, याद कीजिएगा। और अगर आपको कोई चीज़ याद करने में मुश्किल होती है तो उसको एक पेज पर लिख के प्रैक्टिस कर लिया करें, ताकि वो चीज़ जो है वो आपको बेस जो मतलब मेन चीज़ है वो अच्छे से याद हो जाए, या उसके छोटे छोटे नोट्स बनाया करें ताकि आप बोर्ड में पेपर में देने जाने से पहले उसको दोबारा से रिवाइज कर सकें, तो आपके जहन में वो चीज़ रहेगी इस तरह। सो, इस तरह आप ये इसके 12 और 14 चैप्टर जो है इन दो को अच्छे से याद कर लें तो आपका क्वेश्चन नंबर टू का शॉर्ट क्वेश्चन आंसर ये आपका पोर्शन कवर हो जाएगा। नेक्स्ट हमारे पास आता है क्वेश्चन नंबर थ्री जो कि आपका शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स का होगा। अब क्वेश्चन नंबर थ्री के अंदर जो आपके चैप्टर 13, 16, 17 और 18 इन चारों के चारों चैप्टर में से तीन तीन आएंगे। सेम वही मेथड के आपको पेपर में 12 आपको क्वेश्चन गिवन होंगे जिनमें से आपने कोई से एट करने होंगे। सो, आपका जो यहाँ पे 13, 16, 17 और 18 ये आपके इनमें से भी तीन आएंगे, इनमें से भी तीन, इनमें से भी तीन और इनमें से भी तीन, और सेम यही आपका मेथड होगा 50% एक्सरसाइज 50% हो इन टॉपिक्स फ्रॉम टॉपिक्स ये आपका होगा। उसके अलावा जो आप मोस्ट इंपॉर्टेंटली आप चैप्टर्स याद करें वो आपका होगा थर्टीन चैप्टर, इसको लाजमी प्रिपेयर करें, ये आपका लॉन्ग क्वेश्चंस के अंदर भी इसमें एक लॉन्ग क्वेश्चन भी आपका कवर हो जाएगा। सो थर्टीन चैप्टर जो है इसको लाजमी करें। उसके अलावा चैप्टर नंबर एटीन इसको लाजमी करें। जब आप ये दो चैप्टर्स कर लेंगे अच्छे से जिसमें से शॉर्ट क्वेश्चन आंसर आपके कवर हो जाएंगे, कितने सिक्स सिक्स आपके यहाँ पे कवर हो गए। उसके अलावा जो सिक्सटीन अगर आप चैप्टर करें थर्टीन सिक्सटीन ये दो चैप्टर और एटीन तो आपके तकरीबन यहाँ पे नाइन क्वेश्चंस की प्रिपरेशन हो जाएगी, जिसमें से आपके एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा क्वेश्चन की भी हो जाएगी और आपका मतलब अच्छे मार्क्स की तरफ आप मूव ऑन करेंगे यहाँ पे इंशाल्लाह।
सो, यहाँ पे आपका क्वेश्चन नंबर थ्री कवर हो गया। नेक्स्ट हमारे पास आता है क्वेश्चन नंबर फोर जो कि आपका शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स का होगा। और इसकी Pairing Scheme क्या है हमारे पास? इस क्वेश्चन की आपको टोटल पेपर के अंदर नाइन क्वेश्चन आएंगे जिनमें से आपने सिक्स करने होंगे। नाइन में से आपने सिक्स क्वेश्चंस करने होंगे। जो आपके चैप्टर नंबर नाइनटीन है इसमें से आपके फोर क्वेश्चन आएंगे। चैप्टर नंबर फिफ्टीन में से आपके थ्री क्वेश्चन आएंगे और चैप्टर नंबर ट्वेंटी में से आपके टू क्वेश्चन आएंगे। सो, सबसे बेस्ट वे है कि आप चैप्टर नंबर नाइनटीन और फिफ्टीन ये दोनों याद कर लें। चैप्टर नाइनटीन और फिफ्टीन अगर आप ये दोनों याद कर लें तो आपकी टोटल सेवन क्वेश्चंस की प्रिपरेशन हो जाएगी। It means आपका शॉर्ट क्वेश्चन का पोर्शन तो कवर हो गया और उसके अलावा आपका जो लॉन्ग क्वेश्चन का पोर्शन है वो भी साथ इसके कवर हो जाएगा। सो, यहाँ पे आपका ये रहे शॉर्ट क्वेश्चंस की मतलब सारी जो आपकी जैसे शॉर्ट क्वेश्चंस की पेयरिंग थी और आपने किस तरह से कौन से चैप्टर्स अच्छे से याद करने हैं वो मैंने अभी आपको बताया। अब आते हैं लॉन्ग क्वेश्चन पे। लॉन्ग क्वेश्चन में जो चैप्टर नंबर फाइव आपका, क्वेश्चन नंबर जो फाइव आपका उसमें चैप्टर नंबर ट्वेल्व और थर्टीन की पेयरिंग है। मतलब चैप्टर नंबर ट्वेल्व और थर्टीन में से ट्वेल्व में से ए पार्ट आएगा, थर्टीन में से आपका बी पार्ट आएगा। इसी तरह क्वेश्चन नंबर सिक्स में आपका चैप्टर नंबर फोर्टीन और फिफ्टीन है, फोर्टीन में से ए पार्ट और फोर्टीन में से फिफ्टीन में से बी पार्ट। इसी तरह क्वेश्चन नंबर सेवन जो है वो आपका चैप्टर नंबर सिक्सटीन और एटीन इन दोनों की पेयरिंग। और इसके अलावा क्वेश्चन नंबर एट में आपकी चैप्टर नंबर सेवनटीन नाइनटीन की पेयरिंग, क्वेश्चन नंबर नाइन में आपकी चैप्टर नंबर ट्वेंटी और ट्वेंटी वन की पेयरिंग होगी ए और बी पार्ट की। अब मैंने अब यहाँ पे देखे, मैंने आपको क्या कहा था कि आपने जो चैप्टर नंबर ट्वेल्व और फोर्टीन है इसको अच्छे से याद कर लेना है। जब हम ट्वेल्व और फोर्टीन अच्छे से लर्न कर लेंगे तो आपका यहाँ से लॉन्ग क्वेश्चन में से चैप्टर नंबर ट्वेल्व आपका ए पार्ट कवर हो गया और यहाँ पे भी आपका ए पार्ट कवर हो गया ट्वेल्व और फोर्टीन, मतलब लॉन्ग क्वेश्चन का एक एक पार्ट कवर हो गया दो क्वेश्चंस का, फाइव और सिक्स, इनके दोनों क्वेश्चंस के वन वन पार्ट आपके कंप्लीट हो जाएंगे अगर आप इन दोनों चैप्टर्स की अच्छे से तैयारी कर ले और शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स का आपका एक पोर्शन जो है वो भी कंप्लीट हो जाएगा क्वेश्चन नंबर टू। सो यहाँ पे मैंने आपको कहा कि चैप्टर नंबर थर्टीन जो है वो अच्छे से याद करें, उसके अलावा एटीन, थर्टीन, सिक्सटीन और एटीन याद करें अच्छे से, जिसमें आपके शॉर्ट क्वेश्चंस के ये सारी आपके मतलब कवर हो जाएंगे पेयरिंग। और उसके अलावा आपके जो यहाँ पे थर्टीन है उसके लॉन्ग भी कंप्लीट हो जाएंगे। आपका फर्स्ट लॉन्ग कंप्लीट हो गया चैप्टर ट्वेल्व और थर्टीन याद करने से, और इससे आपके जो शॉर्ट क्वेश्चंस हैं वो भी कवर हो जाएंगे। नेक्स्ट इसी तरह हमारे पास आ गया चैप्टर फिफ्टीन। अब चैप्टर फिफ्टीन आप याद करेंगे फोर्टीन और फिफ्टीन, फोर्टीन तो आपके इस शॉर्ट क्वेश्चन में क्वेश्चन नंबर टू में कवर हो रहे हैं और फिफ्टीन जो है यहाँ से देखिए फिफ्टीन में से थ्री क्वेश्चन आपके इसमें शॉर्ट क्वेश्चन आएंगे और आपका फिफ्टीन में लॉन्ग भी आएगा। तो अगर आप ये ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन ये चार चैप्टर्स बहुत अच्छे से याद कर लें तो तकरीबन आपका 70% जो है वो शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स भी पूरे हो जाएंगे और आपका लॉन्ग क्वेश्चंस का जो पोर्शन है वो कंप्लीट आपका हो जाएगा। आपको टोटल 5 क्वेश्चन आएंगे जिसमें से आपने कोई से 2 करने होंगे, लॉन्ग करने होंगे, तो आपके 2 लॉन्ग पूरे हो जाएंगे। अब अच्छे मार्क्स लेने के लिए, एक्स्ट्रा मार्क्स आपने गेन करने के लिए, तो आपने वहां पर एक एक्स्ट्रा लॉन्ग लाजमी करके आना है। ये सब टू you कि आपको कौन से चैप्टर ज़्यादा इजी लगते हैं। अगर 16 और 18 के अच्छे से प्रिपरेशन आपकी, तो ये बेस्ट वे है कि आप वही उसी पेयरिंग के साथ उसको तैयार कर लें। सो स्टूडेंट्स, ये थी आपकी फिजिक्स की Pairing Scheme. उम्मीद है कि आपके पेपर्स बहुत अच्छे होंगे और आप अच्छे से तैयारी कीजिएगा इसी Pairing Scheme के according. Best of luck for your paper. फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।